नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Health Sehat में। दोस्तों, उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान और दक्षिण भारत के घरों में सब्जी बनाने में सरसों के तेल का इस्तेमाल मुख्य रूप से किया जाता है। कुछ जगहों पर इसे कड़वा तेल के नाम से भी जाना जाता है। सरसों का तेल सेहत और सुंदरता दोनों के लिए बहुत ही फायदेमंद है। सरसों के तेल में कुछ ऐसे तत्व पाए जाते हैं जो दर्दनाशक का भी काम करते हैं। जोड़ों का दर्द हो या फिर कान का दर्द, सरसों का तेल एक औषधि की तरह काम करता है। तो आइए दोस्तों, आज इस वीडियो के जरिए जानते हैं सरसों और सरसों के तेल से होने वाले उपयोगी लाभ। आज इस वीडियो के माध्यम से हम आपके साथ साझा करेंगे सरसों और सरसों के तेल से होने वाले तेरह बड़े फायदे। दोस्तों, शरीर पर सरसों के तेल की मालिश से सारे शरीर में खून का दौरा तेज होकर शरीर में स्फूर्ति आती है। इससे शरीर पुष्ट होता है, बुढ़ापे के लक्षण मिटते हैं, थकान भी दूर होती है, मांसपेशियां मजबूत बनती है तथा त्वचा स्वच्छ एवं झुर्रियों रहित कोमल कांतिपूर्ण बनती है। नवजात शिशु तथा प्रसूता दोनों का शरीर सरसों के तेल की मालिश से पुष्ट तथा बलवान बनता है। यह शरीर के रोम छिद्रों द्वारा सारे शरीर में पहुंचकर शरीर को पोषण प्रदान करता है तथा शक्ति देता है। सर्दियों के मौसम में तेल की मालिश करके नहाने से शरीर पर ठंड का असर कम होता है। शरीर का रोगग्रस्त अंग जिसमें दर्द, सूजन या गठिया हो, सरसों के तेल की मालिश से आराम मिलता है। सरसों के तेल में हींग, अजवाइन, लहसुन डालकर गर्म करके ठंडा होने पर छान कर शीशी में रखें। सर्दी के कारण हाथ, पैर, कमर में दर्द होने लगे तो इस तेल की मालिश करें, आपको आराम मिलेगा। बच्चों को सर्दी लग जाने पर इस तेल की मालिश से उनकी सर्दी दूर होगी। सिर के बालों में नियमित रूप से सरसों का तेल लगाने से वे असमय सफेद नहीं होंगे, सिर में दर्द नहीं होगा, आंखों की ज्योति तेज होगी तथा नींद भी आपको अच्छी आएगी। दोस्तों, कानों में सरसों का तेल डालने से कान दर्द, बहरापन आदि कान के रोग मिटते हैं। इससे कान का मैल फूल कर बाहर निकल जाता है। कान में दर्द हो या कीड़ा घुस गया हो तो सरसों के तेल में तीन से चार कलियां लहसुन की डालकर गर्म करके गुनगुना रहने पर एक से दो बूंद कान में डालें। कीड़ा मरकर तेल के साथ बाहर आ जाएगा। सरसों के तेल में बारीक पिसा हुआ नमक मिलाकर कुछ समय तक लगातार मंजन करने से दांत दर्द, पायरिया आदि रोगों से लाभ मिलता है। जुकाम होने पर गर्म सरसों के तेल की छाती, पीठ पर मालिश करके तथा नाक के चारों ओर लगाने से भी आपको लाभ मिलेगा। पैरों के तलवों पर सरसों के तेल से मालिश करने से थकावट दूर होती है, पैरों की शक्ति बढ़ती है और इससे आंखों की ज्योति भी तेज होती है। सरसों के दाने शहद के साथ पीसकर चाटने से खांसी से आराम मिलता है।
सरसों के तेल में कपूर डालकर मालिश करने से गठिया के दर्द से भी आराम मिलता है। बच्चे के पेट की तीली बढ़ जाने पर सरसों के तेल को गुनगुना गर्म करके कुछ दिन उसके पेट की मालिश करें। इससे बच्चे को आराम मिलेगा। दोस्तों, अगर किसी ने जहरीला पदार्थ खा लिया है तो गर्म पानी में सरसों के दाने पीसकर पिलाने से तत्काल वमन हो जाएगा तथा पेट से जहरीला पदार्थ भी बाहर निकल आता है। सरसों के तेल में आग के पत्तों का रस तथा हल्दी मिलाकर गर्म करें। ठंडा होने पर छान कर एक शीशी में रख लें। खाज, खुजली, दाद आदि चर्म रोगों के लिए यह तेल बेहद फायदेमंद है। सौंदर्यवर्धक उपयोगों के लिए भी है सरसों का तेल लाभकारी। दूध में सरसों को गलने तक उबाल लें, फिर उसमें गुलाब जल मिलाकर नियमित रूप से चेहरे पर उपटन करने से आपका रंग निखरेगा। सरसों को हल्का भूनकर पीस कर रख लें। आवश्यकता हो तब उसमें पानी या दूध मिलाकर चेहरे पर लगाएं। सूखने पर हल्के हाथ से रगड़कर साफ कर लें। गुनगुने पानी से धो लीजिए, चेहरा चमक उठेगा। भुनी हुई सरसों, भुने काले तिल, नागरमोथा, जायफल पीसकर उसमें थोड़ा बेसन मिलाकर उपटन करें। ऐसा करने से झाई मुहासे खुश्की मिटेगी तथा त्वचा लावण्यमय बनेगी। बेसन, हल्दी, जरा सा पीसा हुआ कपूर तथा सरसों का तेल डालकर दही या पानी के साथ घोल बना लीजिए। इस उपटन से रंग साफ होगा और त्वचा में चमक आएगी। दोस्तों, सरसों, बच, लोध, सेंधा नमक मिलाकर पानी में पीसकर मुंह पर लेप करें तथा सूखने पर गुनगुने पानी से धो लीजिए, तौलिए से पोंछ दीजिए, चेहरा साफ कर लीजिए। इससे मुहासे मिटेंगे तथा चेहरा चमक उठेगा। तो दोस्तों, ये थे सरसों और सरसों के तेल से होने वाले बड़े उपयोगी फायदे। हम उम्मीद करते हैं कि आज की ये जानकारी आपके जीवन के लिए अत्यंत उपयोगी सिद्ध होगी। आगे भी हम आपके लिए ऐसे ही सेहत से जुड़ी जानकारी साझा करते रहेंगे। अगर आप हमारा यह वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो इसे जनहित में जारी करने के लिए लाइक और शेयर जरूर करें। हेल्थ संबंधी और जानकारी प्राप्त करने के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। धन्यवाद।